सो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, 1 फरवरी को हिंदी 100 मार्क्स का एग्जाम होगा। ऐसे में आज के इस क्लास में लेके आए हैं क्लास 12 हिंदी 100 मार्क्स के वायरल प्रश्न, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा में 90% चांस है टकराने का। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं, वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें। कोशिश करें कि सारे प्रश्न को याद कर सके, क्योंकि सारे प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न है, इसलिए सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले, ताकि बोर्ड परीक्षा में कहीं से भी प्रश्न पूछे उसका जवाब आप लोग आसानी से दे सके। तो चलिए दोस्तों, सही प्रश्न को अच्छी तरह से देखते हैं। इससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक लाइक कर दे, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे, ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। सो दोस्तों, आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह के वायरल पेपर आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों, सही प्रश्न को अच्छी तरह से देखेंगे। आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल होने वाला है, इससे लास्ट तक के बन रहे। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके सारे प्रश्न को देखते हैं। तो आपके स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न है, रक्षक शब्द में प्रत्यय है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम पूछ सकता है, रक्षक शब्द में प्रत्यय है। नीचे चार ऑप्शन दिया है, इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन सी है, अक। अक क्या है, जो कि प्रत्यय है। तो दोस्तों, एक का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, दो नंबर प्रश्न है, परलोक शब्द में उपसर्ग है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम पूछ सकता है, परलोक शब्द में उपसर्ग है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन ए है, पर है जो कि उपसर्ग है। तो दो का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, तीन प्रश्न है, अज्ञान शब्द में उपसर्ग है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम पूछ सकता है, अज्ञान शब्द में उपसर्ग है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन सी है, जो कि अ है उपसर्ग। तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, चार नंबर प्रश्न कह रहा है कि नकलची शब्द में प्रत्यय है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम पूछ सकता है, नकलची शब्द में प्रत्यय है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन डी है, ची है जो कि प्रत्यय है। तो दोस्तों, चार का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो पांचवें प्रश्न कह रहा है कि यशोदा शब्द का संधि विच्छेद है। सो दोस्तों, आपसे एग्जाम पूछ सकता है, यशोदा शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है, यशा प्लस दा। तो दोस्तों, पांच का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, छह नंबर प्रश्न है, संसार शब्द का संधि विच्छेद है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है, संसार शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है। इसका जो करेक्ट आंसर है, राइट आंसर ऑप्शन ए है, सम प्लस सार। तो दोस्तों, छह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों, अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दे, ताकि जो भी स्टूडेंट कल 1 फरवरी को हिंदी 100 मार्क्स का एग्जाम देने वाले हैं उनको भी हेल्प मिल सके।
इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा या चैनल पे आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, वहां से खोज खोज करके सारे वीडियो को देख लीजिए ताकि आपका तैयारी बेहतर हो सके। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, सातवां प्रश्न कह रहा है कि पवन शब्द का संधि विच्छेद है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है पवन शब्द का संधि विच्छेद है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है पो प्लस अन। तो दोस्तों सात का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो आठवां प्रश्न कह रहा है कि उद्योग शब्द का संधि विच्छेद है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है उद्योग शब्द का सही संधि विच्छेद क्या है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है उद प्लस योग। तो दोस्तों आठ का राइट आंसर ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं नौ प्रश्न कह रहा है कि कुहासा शब्द है, कुहासा शब्द है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है पुल्लिंग। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं दसवां प्रश्न है घी शब्द है, घी शब्द है, इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है स्त्रीलिंग। तो दोस्तों दस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो ग्यारहवां प्रश्न कर रहा है कि लीडबेटर की नज़र में जे कृष्णमूर्ति क्या थे। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है लीडबेटर की नज़र में जे कृष्णमूर्ति क्या थे, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है विश्व शिक्षक थे। तो दोस्तों ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बारहवां प्रश्न है उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है उदय प्रकाश का जन्म कब हुआ था, इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है उन्नीस सौ बावन में हुआ था। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बावन में हुआ था। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो तेरह प्रश्न कह रहा है कि तिरिच किस प्रकार की रचना है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है तिरिच किस प्रकार की रचना है, इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है आधुनिक तासदी रचना है। तो दोस्तों तेरह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौदह प्रश्न कह रहा है कि मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकते हैं मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है मदन मोहन गुगाली जो कि गुगलानी नाम था। तो दोस्तों चौदह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह प्रश्न है कवि रघुवीर सहाय के पिता का क्या नाम था। सो आप लोग आंसर जानते हैं तो कमेंट कीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है हरदेव सहाय। तो दोस्तों पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। सो दोस्तों इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि सभी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। और आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह हर एक सब्जेक्ट का वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सोलह प्रश्न है प्राकृतिक वर्णन से संबंधित कविता है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है प्राकृतिक वर्णन से संबंधित कविता है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है उषा। तो दोस्तों सोलह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सत्रह प्रश्न कर रहा है कि कवियों का कवि किस कवि को कहा जाता है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है कवियों का कवि किस कवि को कहा जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, शमशेर बहादुर सिंह को कहा जाता है। तो दोस्तों सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं अठारहवें प्रश्न है, भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है भूषण की कविता में कौन सा रस पाया जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है, वीर रस पाया जाता है। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न कह रहा है कि जहां भय है वही मेधा नहीं हो सकती, किस पठित पाठ की उक्ति है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, शिक्षा पाठ की उक्ति है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बीसवें प्रश्न है, जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है जे कृष्णमूर्ति का पूरा नाम क्या है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है, जिद्दू कृष्णमूर्ति। तो दोस्तों बीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो इक्कीसवें प्रश्न है, गोद में सोने वाला कहलाता है। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है गोद में सोने वाला कहलाता है, क्या कहलाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है, अंकशाही कहलाता है। तो इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बाईसवें प्रश्न है, गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी कहलाता है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है, अंतेवासी कहलाता है। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तेईसवें प्रश्न है, जिसका खंडन न किया जा सके वह है, जिसका खंडन न किया जा सके वह है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, अखंडनीय। तो दोस्तों तेईस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौबीसवें प्रश्न है, जिसका जन्म पहले हुआ हो वह है, जिसका जन्म पहले हुआ हो वह है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन सी है, अग्रज। तो दोस्तों चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पच्चीसवें प्रश्न है, जिसके बिना काम न चल सके के लिए एक शब्द है। यहाँ तो कराई कि जिसके बिना काम न चल सके के लिए एक शब्द है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है, अपरिहार्य। तो दोस्तों पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं छब्बीसवें प्रश्न है, जो खाने योग्य हो वह है, जो खाने योग्य हो वह है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है, खाद। तो दोस्तों छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं सत्ताईसवें प्रश्न है, और नल शब्द का पर्यायवाची होगा, और नल शब्द का पर्यायवाची होगा। इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है, आग। तो दोस्तों सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो अट्ठाईसवें प्रश्न कह रहा है कि आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची होगा। आयुष्मान शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है, जो कि चिरंजीव हो जाएगा। तो 28 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं 29 नंबर प्रश्न है, झंझट शब्द का पर्यायवाची होगा। झंझट शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है परेशानी। तो दोस्तों 29 का राइट आंसर ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तीस नंबर प्रश्न है, डरावना शब्द का पर्यायवाची होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है भयानक। तो दोस्तों तीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक कर दे, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि जो भी स्टूडेंट एक फरवरी को एग्जाम देने वाले हैं उनको भी हेल्प मिल सके। सो दोस्तों आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी सब्जेक्ट का एग्जाम होने वाला है उसका वायरल पेपर आपको मिल सके। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं इकतीस नंबर प्रश्न है, यात्रा शब्द है। यात्रा शब्द है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है स्त्रीलिंग। तो दोस्तों इकतीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों आप लोग भी चाहते हैं कि बोर्ड परीक्षा में एक भी प्रश्न नहीं छूटे, आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी बेहतर काफ़ी अच्छा आए, तो चैनल पे जितने भी हिंदी 100 मार्क्स के वीडियो हैं वह सारे वीडियो आप जाके देख लीजिए ताकि आपका तैयारी बेहतर हो सके। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बत्तीस नंबर प्रश्न है, चमक शब्द है। चमक शब्द है, इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन हम बात कर ली तो 20 का राइट आंसर है स्त्रीलिंग। तो दोस्तों 32 का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तैंतीस नंबर प्रश्न है, संधि के कितने भेद हैं? सो आप सभी जानते हैं कि संधि के कितने भेद हैं। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है तीन भेद हैं। तो दोस्तों तैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौंतीस नंबर प्रश्न है, पुराण शब्द का विशेषण है। पुराण शब्द का विशेषण है, इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है पौराणिक। तो दोस्तों चौंतीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पैंतीस नंबर प्रश्न है, भीड़ शब्द संज्ञा है। भीड़ शब्द संज्ञा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी है समूहवाचक संज्ञा। तो दोस्तों पैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। सो दोस्तों आप लोग भी चाहते हैं कि आपका जो रिजल्ट हो काफ़ी बेहतर काफ़ी अच्छा आए, तो बोर्ड परीक्षा में आपको एक काम करना है क्या, तो वह काम यह है कि कम से कम दो बार प्रश्न को पढ़ना है, दो बार ऑप्शन को पढ़ना है, उसके बाद ही सही गलत का डिसीजन लेना है, ठीक है। ये नहीं कि गलती करके आ जाना है, और आपको जो भी प्रश्न सबसे पहले बने उस प्रश्न को आपको बना के आना है, ठीक है। उसके बाद ही जो प्रश्न नहीं बनता उस पर डाउट जो कि जो भी है करना है, ठीक है। तो उसके बाद यहाँ पे देखते हैं छब्बीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि ग्राम शब्द का विशेषण है। तो दोस्तों ग्राम शब्द का जो विशेषण हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी ग्रामीण। तो छत्तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सैंतीस नंबर प्रश्न है, कारक के कितने भेद हैं? कारक के कितने भेद हैं? इसका जो राइट आंसर ऑप्शन डी है आठ भेद हैं। यहाँ तो कारक के कितने भेद हैं? तो एट भेद हैं। तो सैंतीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। आप लोग समझ गए कि जो प्रश्न पहले बनता है उस प्रश्न को आपको सबसे पहले बनाना है, ठीक है। मान लीजिए कि पहला प्रश्न आपका बन गया, इसका राइट आंसर ऑप्शन बी है, तो आपको ओ एम आर सीट में ऑप्शन बी गोला ही कर लेना, ये नहीं कि टिक लगा के छोड़ देना और बाद में गोला करेंगे पता चलेगा कि कॉपी जामा होने लगा, ठीक है। तो अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो अड़तीस प्रश्न करा है कि यह नया माल है, यह नया माल है, इस वाक्य में नया शब्द है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है विशेषण। तो दोस्तों अड़तीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उनचालीसवें प्रश्न है, जिसने गुरु से दीक्षा ली हो को एक शब्द में कहा जाता है। यह तो करा है कि जिसने गुरु से दीक्षा ली हो को एक शब्द में कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है दीक्षित कहा जाता है। तो दोस्तों उनचालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते चालीस प्रश्न है, शिव का उपासक कहलाता है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है शिव का उपासक कहलाता है, इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है शैव कहलाता है। तो चालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे इकतालीस नंबर प्रश्न करा है कि अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के लेखक कौन है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ के लेखक कौन है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है रामधारी सिंह दिनकर। तो इकतालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। बोर्ड परीक्षा में चारों ऑप्शन को सही से रीड कर लेना, उसके बाद ही गोला करना है। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो बयालीस नंबर प्रश्न है, चंद्र शर्मा गुलेली की कहानी है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है उसने कहा था। या आपसे एग्जाम पूछ सकता है उसने कहा था, इसका लेखक कौन है? तो चंद्र शर्मा गुलेली जी हैं। तो बयालीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तैंतालीस नंबर प्रश्न है, शिक्षा शीर्षक निबंध के रचनाकार कौन है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है शिक्षा शीर्षक निबंध के रचनाकार कौन है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है जे कृष्ण मूर्ति। तो दोस्तों तैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौवालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से किस कहानी में गैंग्रीन का उल्लेख है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्न में से किस कहानी में गैंग्रीन का उल्लेख है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है रोज। रोज कहानी में गैंग्रीन का उल्लेख है। तो चौवालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो पैंतालीस नंबर प्रश्न है, सिपाही की माँ के रचयिता कौन है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है सिपाही की माँ के रचयिता कौन है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है मोहन राकेश। तो दोस्तों पैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं छियालीस नंबर प्रश्न है, ओ सदानीरा किस विद्या के अंतर्गत है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है ओ सदानीरा किस विद्या के अंतर्गत है। इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है निबंध के अंतर्गत है। तो छियालीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सैंतालीस प्रश्न है, जयप्रकाश नारायण रचित पाठ का नाम है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकते हैं जयप्रकाश नारायण रचित पाठ का नाम क्या है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है संपूर्ण क्रांति। तो सैंतालीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं अड़तालीस प्रश्न है, बालकृष्ण भट्ट किस युग के रचनाकार हैं। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है बालकृष्ण भट्ट किस युग के रचनाकार हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है भारतेंदु युग के रचनाकार हैं। तो अड़तालीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो उनचासवें प्रश्न कह रहा है कि बड़े रामायण किन की रचना है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है बड़े रामायण किन की रचना है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन सी है तुलसीदास की रचना है। तो उनचास का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पचासवें प्रश्न है, बीजक के रचयिता कौन है। बीजक के रचयिता कौन है। तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है कबीर दास। तो दोस्तों पचास का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं इक्यावन प्रश्न है, सूरदास किस भाषा के कवि हैं। सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है सूरदास किस भाषा के कवि हैं। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है ब्रज भाषा के कवि हैं। तो इक्यावन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें, वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि आपका तैयारी बेहतर हो सके। सो इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि और भी स्टूडेंट देख सके, उनको भी हेल्प मिल सके। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो बावन प्रश्न कह रहा है कि दलित साहित्य का सौंदर्य नामक आलोचना पुस्तक लिखी, किसने लिखी। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर है ओम प्रकाश वाल्मीकि ने लिखी। तो दोस्तों बावन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तिरपन प्रश्न है, ओ सदा नीरा शीर्षक निबंध में वर्णित मन कैसा ताल है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है गहरे और विशाल ताल है। तो दोस्तों तिरपन का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौवन प्रश्न है, अशोक वाजपेयी का मूल निवास स्थान कहाँ है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन ए है सागर मध्य प्रदेश। तो चौवन का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पचपन प्रश्न है, ईमानदार शब्द का विलोम होगा। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है ईमानदार शब्द का विलोम क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है बेईमान होगा। तो पचपन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो स्टूडेंट आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए ताकि आपको इस चैनल से फायदा मिल सके। तो अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं छप्पन प्रश्न करा है कि आवरण शब्द का विलोम होगा। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है आवरण शब्द का विलोम होगा। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन डी है अनावरण। तो दोस्तों छप्पन का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं संतावन प्रश्न है, उच्च शब्द का विलोम होगा। उच्च शब्द का विलोम होगा। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है नीच। तो दोस्तों संतावन का राइट आंसर ऑप्शन बी है।
अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं अंठावन प्रश्न है, कठोर शब्द का विलोम होगा, कठोर शब्द का विलोम होगा। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन डी है कोमल। तो दोस्तों अंठावन का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उनसठ नंबर प्रश्न है, भक्तमाल किसकी रचना है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है भक्तमाल किसकी रचना है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है नाभा दास। तो दोस्तों उनसठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं साठवें प्रश्न है, हिंदी कहानी के विकास में मील का पत्थर कौन सी कहानी मानी जाती है? इसका जो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है उसने कहा था। तो दोस्तों साठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो इकसठ नंबर प्रश्न कह रहा है कि जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है कामायनी। तो दोस्तों इकसठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो बासठ नंबर प्रश्न है, पुत्र वियोग शीर्षक कविता की कवित्री कौन है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है पुत्र वियोग शीर्षक कविता की कवित्री कौन है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो दोस्तों बासठ का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते तीसरा प्रश्न है, मालती किस कहानी का पात्र है? ठीक है, यहाँ से तो आपसे एग्जाम पूछ सकता है मालती किस कहानी का मेन पात्र है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है रोज कहानी का मेन पात्र है या पात्रा है। तो तिरसठ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौसठ प्रश्न है, ज्ञानेंद्र पति की कविता कौन है? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है गांव का घर। तो चौसठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो पैंसठ प्रश्न है, हिंदी साहित्य का सूर्य किसे कहा जाता है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है हिंदी साहित्य का सूर्य किसे कहा जाता है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है सूरदास को कहा जाता है। तो पैंसठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्लास में क्लास 12 हिंदी 100 मार्क्स के कुल यहाँ पे पैंसठ प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही से नीचे कमेंट करें। वीडियो आपको कैसा लगा ये भी नीचे कमेंट करें। उम्मीद करती यह वीडियो आपको अच्छा लगा और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि जो भी स्टूडेंट बोर्ड परीक्षा देंगे उनको भी हेल्प मिल सके। सो आप लोग चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वायरल प्रश्न आपको मिलता रहे सबसे पहले। सो दोस्तों आप लोग बेहतर रिजल्ट लाना चाहते हैं तो जो भी समय बच चुका है उसी समय में जितने भी चैनल पे हिंदी 100 मार्क्स के वीडियो हैं वह सारे वीडियो आप लोग देख लीजिए ताकि आपको हेल्प मिल सके। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।